हेलो हाय फ्रेंड्स, आज अपन इस वीडियो में CLASS 10 का Chapter No. 5 Quadratic Equation Exercise 2 का सेवेंथ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स। इसके अंदर पहले क्वेश्चन क्या है देख लीजिए। The base of a triangle is 4 centimetre longer than its altitude. If the area of the triangle is 48 square centimetre then find its base and altitude. So देखिए फ्रेंड्स, बहुत सिंपल है। बोल रहा है अगर एक triangle का बेस जो है 4 centimetre longer than altitude, so जिसका हाइट से 4 सेंटीमीटर बड़ा है क्या बेस, देन उसका area of triangle 48 square centimetre दिया और पूछ रहा है बेस और altitude. So very simple friends, मैंने एक डायग्राम ड्रॉ करूंगा यहाँ पे। पहले बोल रहा है जो भी triangle है, एक triangle का बेस जो है दैट इज 4 ज्यादा है किससे, altitude से। So what we can write it, let let the altitude be let the altitude be x। तो अपन altitude को x बोलकर मानेंगे फ्रेंड्स। अगर altitude को x बोलकर मानेंगे तो ये ऑब्वियसली 4 सेंटीमीटर बड़ा बोल रहा है, तो बेस क्या हो जाएगा, x प्लस 4 हो जाएगा। So I hope it is clear friends. या अगर altitude 4 है तो ये x प्लस 4 हो जाएगा, क्योंकि बोल रहा है ना 4 centimetre longer than base is 4 centimetre longer than altitude बोल रहा है। ओके, सो अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी अपन को यहाँ पे पता हो गया दैट इज ये सब अगर सेंटीमीटर में दिया तो ये भी सेंटीमीटर में हो जाएंगे और ये भी सेंटीमीटर में हो जाएंगे। Okay, so I am denoting with this A B and C. अभी देखिए एरिया ऑफ triangle भी तो दिया है friends, that is area of triangle which is equal to, इसका फार्मूला क्या है, area of triangle half into base into height है फ्रेंड, और एरिया ऑफ triangle का वैल्यू दिया है that is 48 square centimetre. Okay, square centimetre. So यहाँ पे बेस क्या है फ्रेंड्स, x प्लस 4 है और हाइट क्या है, x है, तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दीजिए दैट इज हाफ, बेस क्या है x प्लस 4 एंड हाइट क्या है x है, विच इज इक्वल टू 48। अभी आप क्या कर सकते हैं, 2 को यहाँ पे भेज दीजिए, सो दैट इज आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, 2 को यहाँ पे भेज दीजिए, that is x into x plus 4, ये इस तरीके से बच जाता है। और ये अगर 2 यहाँ पे आ गया तो 2 into forty eight that is 96। Okay, मैं क्या करा, जस्ट 2 into forty eight that is 96 और x into x plus 4 मैं इसी तरीके से लिख लिया। अभी अपन इसको क्या करेंगे, x into x that is x square और x into 4 that is four x which is equal, और ये 96 को मैं लेफ्ट हैंड साइड पर ले लेकर आ रहा हूँ that is equal to 0। Okay, so मैं अभी यहाँ से क्या करूंगा फ्रेंड्स, इसके भी फैक्टर्स को अपन को इस तरीके से फाइंड आउट करना है। ओके, सो ये देखिए, ये फर्स्ट ऑफ ऑल ये Quadratic Equation के फॉर्म पर है, that is a x square plus b x plus c equal to 0। ये स्टैंडर्ड Quadratic Equation के फॉर्म पर है।
ओके, सो अभी अपन को क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, इसको जब सॉल्व कर रहे हैं तो A into C should be equal to P into Q. ये पी क्यू क्या है फ्रेंड्स, जो भी बी को स्प्लिट करेंगे आप पी प्लस क्यू के फॉर्म पर, इट शुड बी जो भी वैल्यूज इसके आईसो है ये मल्टीप्लाई करने पे ए और सी के बराबर होना चाहिए। सो यहाँ पे ए और सी क्या है friends, 1 into minus ninety six that is minus ninety six आ गया। बट अपने को जब पी और क्यू को भी स्प्लिट कर रहे हैं तो अपने को वही आना चाहिए। तो अपन देखेंगे फ्रेंड्स किस तरीके से कर सकते हैं। So x square plus twelve x minus eight x, twelve x minus eight x, so twelve में से एट गया तो फोर बचेगा, दैट इज प्लस का plus, okay, minus ninety six which is equal to zero. देखिए friends twelve x minus eight x करते फोर एक्स आ गया, बट यहाँ पे देखिए पी क्या है, ट्वेल्व है, इंटू एट क्या है, माइनस एट है। सो ट्वेल्व एट से अभी अपन को माइनस नाइन्टी सिक्स ही आएगा। सो इस तरीके से आपको इस प्रॉब्लम को करना था। ओके, सो देखिए अभी यहाँ पे स्प्लिट हो गया। सो अभी अपन को दोनों में से एक्स कॉमन है तो अपन एक्स ले लेंगे, that is x plus twelve, और यहाँ पे माइनस एट कॉमन है दोनों में, सो एक्स यहाँ पे माइनस ऑलरेडी कॉमन ले लिया, सो यहाँ पे प्लस ले लेंगे। सो एट ट्वेल्व जा ninety six which is equal to zero. अभी क्या कर सकते हैं, दोनों में एक्स प्लस ट्वेल्व कॉमन है, सो एक्स प्लस ट्वेल्व को बाहर ले लेंगे एंड बचा क्या x minus eight which is equal to zero. अभी अपन क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए x plus twelve equal to zero, x minus eight is equal to zero. तो यहाँ से x is equal to minus twelve आता और यहाँ से x is equal to eight आता। बट यहाँ पे बेस और altitude बोल रहा है फ्रेंड, तो बेस और altitude ये नेगेटिव नहीं होता तो अपन माइनस ट्वेल्व को कंसिडर नहीं करते। तो अगर x that is altitude is eight then what is the base बोल के पूछ रहा है। सो वेरी सिंपल फ्रेंड, अभी अपन लिख देंगे therefore the altitude is equal to, अपन क्या माने थे फ्रेंड्स स्टार्ट में x बोल के माने तो x is equal to x की वैल्यू कितना ले रहे हैं अपन 8 centimetre, and that is base कितना है friends, base is equal to कितना है x प्लस फोर है ना, x प्लस फोर, तो x का वैल्यू कितना है 8 है, so 8 plus four which is equal to 12 centimetre,
That is 12 centimetre. I hope it is clear friend. मैंने बहुत सिंपल वे में इसको समझाने की कोशिश करा हूँ। आपको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए फ्रेंड। अगर आपने इस चैनल पे नए हैं तो subscribe कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करिए। Thank you.